हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं प्रितिक ने ही किये हैं नी जूत तो आप बोल रही है प्रितिका जी हूं आप ही ने किये हैं लिए जुर्ण सा इसाप ये रहा है यूरॉरॉ हाँ वे सुन रहा हूं तो लो क्या कहना है तुम्हें यूरॉरॉ मेरे फादिल दोस्त निलेज जी के पास अपने डिफेंस में पेश करने के लिए कुछ है ही नहीं कोड का कीमती वक्त जाय ना किया जाए कोड का वक्त बेशक कीमती है लेकिन उससे भी कही ज्यादा कीमती है एक बेखसूर इंसान की जिन्दगी मैं यह सावित कर दूँगा मेरा कहा मानो और जो मैंने कहा है वो करो आडर आडर पैसलस उनाना इस पहले अदालत दो घंटे के लिए इस्तंगित की जाती है तो आडर श्रीकाम तुम्हे उसे मारना होगा तुम कर सकते हो यह उसे जिन्दा रहने का कोई हम नहीं है उसका मरना जरूरी है मार दो श्रीकाम मार दो उसे श्राओ कोरी श्रीकाम कहना है के प्रिटिकाम यहां पर थी जब जश्रीकाम यहां पर आए और उन्होंने उस पर गोली चलाई उसके बाद वो यहां पर आकर खुद को गोली मार दी उस वक्त हो तब जब यह सब हो रहा था उस वक्त यहां पर जो लोग थे वो कहा है वो लोग कोट रूम है सर एक केस की सुनवाई चल रही थी जज श्रीकान जी की हालत कुछ ठीक नहीं ले रही थी उन्होंने दो गंटे का रिससेश्र लिया और अचानक चेमबर में आया और उन्होंने अपने आपको और प्रितिका को बोली मार दी है लेकिन वो गन तौर अप लेकंदिय नहीं थी अंके पास गन कहुम करने की लगता तो ऐसे ही है वैसे जज साब की इस केस में कोई परसनल इंवॉल्मेंट थी? ने नी सर, ऐसा तो कुछ में नहीं था वितिका के साथ कोई व्यक्तिकर दुश्मनी जज साब तो बहुत ही सुल्जे में इंसान ते से केस के हर एक पहली पर बहुत ही बारी किसी कोर करते थे सर मुझे पिछले कई दिनों से लग रहा था कि कुछ न कुछ गलत जरूर है उनके साथ मैम, क्या जज साब की तबियाद ठीक नहीं थी? वो तो मुझे नहीं पता हैं लेकिन लेकिन वा उनको कुछ आजीब आजीब से आवाज इस सुनाई दे रही थी वो सबम एक बार आजाएए श्रीकांथ खाना लगा रही हूँ इन पडोसियों की जबान पे लगा भी नहीं जम ते खो अनाप शाना बखते रहते हैं अधी क्या हुआ श्रीकांथ इतना क्यों चिड रहे हो यह ले जाके इन पडोसियों का मूँ बंद करो बें सुनने मुझे उनकी बख्वास पैसी बाते कर रहे हो श्रीकांथ पडोसी के बिचारे पिछले एक मेने से लंडन गए हुए और उनकी आवाज यहां तक कैसे आ सकती है कुछ भी बात कर रहे हो आप कुछ अजीब सा भी हो कर रहे हैं और पता है उसे पडोसियों की आवाज सुनाई दे रहे हैं जबकि वो घर बंद है वहां पर कोई नहीं है किसे बता रहे हैं किसे बता रहे हैं और तुम के समस्तियों तुमसे जूट बोर रहा हूं मैं कुरोबात है से ना अट अजबंद करो बताओ, तुम लोगों ने इस घर में क्या चोपारखार, बताओ मुझे बताओ, मैं सब चानता हूं, सब चानता हूं मैं तुम मुझे पागल बनाने के कोशिश कर रही हो ना? शिकान, यह तुम्हें क्या हो गया है? हॉएअ, अपनी हाला, देखो क्या बना के रखे हैं, तो यहां पर कोई नहीं है, खिसके आउज सुनाज दे रही है ।ुम्हें? सुनाज दे नहीं है, उनकी आउज दि प्मलाजा ठेखेन। यह है है? यह हूज है. यहह है, लिकर वैं किसी की नई सुनूँगा. किसी के नहीं सुनुगा कहीं उन्हें कोई दिमागी बीमारी तो नहीं थी नहीं सर 15 अपरिल तक तो ठीक थे लेकिन आप रेट केंडी होस्पिटल गये थे न इसके बाद ये सब कुछ होने लगा था उनके साथ रेट केंडी होस्पिटल जी सर इस होस्पिटल में चलके बता करते हैं कि ऐसा क्या हुआ था वाँ पे कि ये जटसा बचानक ऐसा परताब करने लगे सर इस केस में आखिर बचाई क्या है जिस आदमी ने खुन किया उसी ने अपने आपको मार लिया वही तो पता लगाना है ना फ्रेडी कि एक जज ने अपने सामने वले आरूपी को गोली क्यूं मार दी खून क्यूं किया और तो और उसके बाद में अपने आप पर भी गोली चला है क्यों सर हॉस्पिटल अथारिटी ने बता है कि जज शीकांत यहां पर साइखाटिक टीटमेंट के लिए नहीं बलके डेंटिसं मिलने के लिए आए कई यह डेंटिस्ट कॉन है साइट डॉक्टर रमन अपटिब कर सकता हूं फिलाल तो अप डॉक्टर रमन को बलाई और उनके सिसिंट को भी डॉक्टर रमन 15 इपरिल को जज श्रीकान आप से मिलने आये थे नह यहां लेकिन सर उनकी मौथ से मेला क्या लेना देना, मुझसे ही सवाल क्यों? देखिए, हम बस यह जानना चाहते हैं, जब आपसे मिले थे तो वो दिमागी तोर से बिमार लग रहे थे लो सर, मुझे तो ऐसा कुछ निय लेगा सर, उनको दिमागी कोई बिमारी नहीं है, और नौ साल से डोक्टर रवन के पिशेंट हो, नौ साल से? मतलब आप लोग उसके बारे में बहुत कुछ जानते होंगे बहुत कुछ नहीं सर, सब कुछ कुछ और क्या जानते हैं, जड़ा बता से कि मुझे? सर, अभी बताने के लिए तो सिर्फ इतना ही है कि वह बहुत शॉर्ट तेमपड थी, बहुत जल्दी उने घुस्सा आजाता था कुछ ना कुछ तो गड़बड जरूर है, कुछ तो हुआ है, पर क्या? पीरेन, तुम देकार की चिंता करते हो, दननजे की सिक्रूरी टीप हमारे साथ है, हम सुरफ से पहुंच जाएंगे वह बात तो ठीक है, लेकिन आपको दंकिया मिल रही है देखो विरेन, हमारे कामों में दंकिया मिलती रहती है और ऐसी दंकियों से मुझे डर नहीं लगता है देखो, डर तो मुझे भी नहीं लगता है क्योंकि मुझे धननजय और उसकी टीम पे पूरा भरोसा सर हमने हाल के पांथ सो मीटर तक लोगों के चानी पर रोक लगा दी है और हर जगा सीसी टीवी से निगरानी की जा रही है ये बहुत आसान है धननजय कायर मद बनो हम जानते हैं इस काम को तुम पूरा करोगे वो भी अपने हाथों से तुम सुन रहा हो ना धननजय तुम बुस्दिल नहीं हो नहीं हो तुम बुस्दिल आयर मत बनो, इस काम को तुम पूरा करोगे सर क्या वता रहे थे तुम ब्लॉग B के अरेंजमेंट के बारे में सर में ब्लॉग B के बारे में बात नहीं कर रहा था सर आप ठीक है ना आपकी तबिएत कुछ खराब लग रही है मेरी तबिए ठीक है मैं ठीक हूँ तरांजय तुम्हें उसे मारना होगा ख्वत्म प्रदोस्रे मातो तरांजय, मातो दाड़ी रोको यह इसने गाड़ी क्यो रोक दी? सर क्या हुआ? शाबवाज ठनजय तुमना मिशिन पूरा करो मार दो उसे जाब रहे ठनजय तुम ठायब रही हो तुम यह कर सकते हो ठनजय जी यहां क्यों आ रहा है? मार दो ठनजय उसे कॉली बादो सोचो बादो सोचो बादो इसमें देख्टों ओड़ी क्या बात दनजय? गाड़ी क्यों रोकवादी ओ माय गौड संजीची, आपको क्या हो गया? दनजय, यह क्या कर दिया तुमने? अच्छी निताजी के सेक्यूरिटी का इंचार्ज वही था? जी सर, दनजय जी, वहें इंचार्ज थे कमाल है सर, इसे बॉडिगाड रखा है उसी ने मार दिया निताजी को मारने की कोई खास वज़ा? सर यह तो दनजय जी ही बता पाएंगे इसे ही बात बथा गोली अंदर मारी या बाहर से? सर बाहर से हमारी, कार के सर निताजी के च्रिदन फांडेशन के मेटिंग थी वहाँ जा रहे थे हमारी गाड़ी आगे थी और निताजी की कार पीछे और मैं धरनजय जी से निताजी के सक्योरीटे की बात कर रहा था पर यह मेरी बातों मैं ध्यान नहीं दे रहे थे और कुछ, कुछ खोय खोय से लग रहे थे सर इनके चेहरे में एक अजीब सी बहचे नहीं थी मैंने अनसा पुछा कि क्या हुआ तो कुछ बहकी-बहकी सी बाते करने लगे सर अब जश्रीकान के साब कि तो ऐसे ही वा था विरेन जी सर विरेन जी जी सर आप लटाजी के साथ थे ने? हाँ सर मैं ही था नेता जी ने आपको कुछ बताया? इस धननजय के बारे में सर नेता जी हमेशा धननजय की ताऌरिफ किया करते थे उनकी जान को खत्रा था अभी कुछ दिन पहले ही धनन जै ने उनकी जान बचाई थी बड़ी अजीब बत है सरु कुछ दिन पहले जिस आद्बी ने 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 टा जी की गान बचाई आज उसी ने उनका खुन कर दिया अफना माराइ थै एक गुछी मानने के बाद दनेन जया नहें भागने के कोशिच कि थी वहार। सब दा मुश्किल से सिक्रीोर्टी वालो ना उने उन्हें रोका था Sir हमा रेसर जज शीकांतव ने खूण करने के बाद अपने आपको गुली मार दी और इसने भी अपने आपको गोली माने की कोशिश किया। काम करते हैं धनिंजे को प्योरो ले चलते हैं। वे से उससे पुछताश करेंगे। और पिद एक बात समझ में नहीं आ रही है दया। खुन करने के बाद खुनी अपने आपको गोली मान लेता है। क्यों है। बोस्त, दोर्टर भीना, ये क्रिमिनल साइकोलोजी में रिसर्च करेंगे है। इनने दुनों के इसके बारे में बता दिया है। यस बोस्त मेरा बेटा कहा है। मुझे उससे मिलना है। तोरी नेता जी के सेक्योरिटी इंचारज, दनन जे की माँ. उसे यहां क्यों लाए हूँ? देखिए, आपके बेटे ने नेता जी का खुन किया। जी नहीं, मेरा बेटा किसी की हत्त्या नहीं कर सकता। वो तो खुद बीमार है। उसकी बीमागी हालत ठीक नहीं है। क्या बीमार है आपके बेटे को? इछले कुछ दिनों से उसे कुछ-कुछ आवाजे सुनाई देती है। क्या बात है बेटा? बड़े परिशान लग रहे हो। ऑफिस में कोई प्रोब्लेम है क्या? कोई टेंशन? तो दिनों से तुम मेरे साथ भी ठीक से बात नहीं कर रहे हो। कोई तो है यह। सुनो ना, मैं तुमारे पेवरेट सबजी बना रही ह। पालक की? इस घर में कोई तो है जो मुझसे बात कर रहा है। अरे मैं ही को बड़बडा रही ह। इसरा मौन बात करेगा घर में कोई तो है हमारे अलावा इस घर में जो मुझसे बात कर रहा है मा? मा, कोई तो है इस घर में, हमारे अलावा मा मुझे अधीत से आवाजे सुनाई दे रही है, कोई मुझसे बात कर रहा है हम दोनों के सीवा कोई नहीं है बेटा घर में कोई है जो मुझसे बाते कर बंदो कोई आवाज फिर से अरी कोई नही नहीं है माा कोई नहीं है अरे कोई तो है मा ओओ बड़ कोई नहीं है बेटा तुम यहाँ आजाओ मैं तो यजी तभीं की सिए थीक नहीं है आज बहुत दोक्ति के पास जाना चाहिए लेकिन ऐसा तो चिजोफेनिया में होता है हाँ जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि स्किजोफेनिया एक मानसिक बिमारी होती है ऐसे में पेशेंट को बहुत सारी आवाजे सुनाई देती हैं लोग ना होने के बावजूद भी दिखाई देते हैं और पेशेंट अपने आपको मारने की कोशिश भी करता है क्या आप मुशे बताएंगे कि इन दोनों पेशेंट की उमर क्या थी? शेकान जी की उमर पचास साल और गनानजा बेह लिसाल क्या लेकिन इस उमर में स्किजोफेनिया नहीं होता क्या मैं उनसे मिल सकते हूँ? मुझे पेशेंट से बात करनी है या बिलकुट, पुरुवी धननचे, तुमने संजीत को क्यो मा रहा? मैं कुछ पूछ रही हूँ धननचे तुमने संजीत को क्यो मा रहा? मुझे पुछ आवाजों सुनाई ले रही थी यू मुझे उक्सा रही थी केहरी थी कि मैं बुजजद हूँ, काया हूँ मैं, नहीं किसी का खूम में ही गर सकता अरिपा थी में अख्षाया, तो मैं खूम कटर रिया और ये तुम्हारा गाल? ये गाल कि मी सुचाए है? मेरे दाहत में इंफेक्षिन है ज़ज श्रीकांथ, उनके दाथ में इंफेक्शन था, सबुए ने लगी उसकी तवियत खराब रहने लगी क्या? दाथों का इलाज करवा है उसके बाद में तवियत खराब हो गई? किस देंटिस्ट के पाद सा इलाज करवा रहा था हूँ? दॉक्टर रमन, रेड़ केंडी हॉस्पितल. रेड़ केंडी हॉस्पितल गए थे ना? उसके बाद ही है सब कुछ होने लगा था उनके साहँ? इना बड़ाजीब कोइंसिदेंस? धनने जो श्रीकान दोनों का भी दाथ का प्रव्यक्त दुनों का डिंटिस्ट भी एक और ट्रीटमेंट के बाद दुनों के तवियत भी बगर जाती है यह कैसा कोइंसिदेंस? गरवर है, बहुत बड़ी गरवर है इस धनने और जज श् प्रवर है क्या? वीक्या हो सकत्ते? पुसा, यह वेक्या? क्यो? यह माक्स? इस्टों के दह्मत्थ के दन्तों में है कुछ बॉरन बॉड़ी जैसा कुछ क्या हो सकता है हाँ ताडिका, एक काम करो, एसीपी सापको फोन करदो, उन्हें बोलदो के, केस की जड़ मिल गई है एदे को बोस, दोनों के दांतों में इस तरिके की चिप यह तो बग है? यह बग भी है सर यह तो जासुसी में इस्तमाल होने वाला ट्रांस्मेटर जैसा कुछ है यह तो भॉस इसके जरिये ही श्रीकान्त और धननजे को वो आवाजे सुनाई देती थी तो यह चिप ट्रिकर का काम कर रही थी किसी के जरिये वह उकसाने वाली आवाजें उनके कानों तक पॉंच रही थी एक जरिकान्त और सेकरीटी आवफिसर धननजे के दाथ में फिट गया थे यखी मेरा यकीन कीजिए मैंने कोई ट्रांस्मेटर नहीं लगाया है यह क्या बखास कर रहे हैं जोकर साब दाथों में ट्रांस्मेटर क्यों लगवाएंगे आप हमारे हॉस्पिटल को बरवाद करने पर तोले हैं टॉक्टर रामन हमारे होस्पिटल के जिम्मेदार डॉक्टर है यह इस तरह का कम अर्गिज नहीं कर सकते और इस तरह का काम यहाँ पे हुआ तो है हो में श्रीकान्त औधनाजे के दाज से गे ट्रांस्मिटर बनते हैं सर्जकान्त नौ एक्षिस्पियटर ने तो साल अपने फिकिशिक करूं अपने हिसाथ इसा कोão करूंग ने यह तो आप बताईए ना? क्यों लगाया था था? मेरा यकीन कीजिए, मैंने कोई था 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 क्योंकि दॉक्टर रमन के बास था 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 बनाने और उसे मोलार इंप्लांट्स की ट्रेनिंग ही नहीं है यह तरह सी चेक करो, एक एक कोदा चान मारो और कितने लोगों के दाद इंप्लांट किया है? जी, लगबग 20 लोगों बाद चाहा, तुम तभी लोगों की नाम और पता चाहिए हमें देया, जो सकता इन 20 लोगों की जान को खत्रा हूँ कुछ समझ मे आ रहे है? अँछ समझ मे आ रहे हैं, यही कि यह तरह स्वीटर जीना चोटा है उतना ही पावफु है किटनी रेंज है इसके? सर इसके रेंज है कोई 15 से 20 मीटर है यानि अगर इस टरह से किसी को कम्यूिकेट करना है तो उसे 15 से 20 मीटर के तारे मे रहना होगा इसकी फ्रिक्वेंसी आफ लोग ट्राक कर सकते हैं बिल्कुल ट्राक कर सकते हैं लगर उसके लिए पहले जानना होगा कि यह ट्रांस्मीटर कितने हर्ट पे काम करता है तो पता लगा उतने हर्ट पे काम करता है क्योंकि फ्रिक्वेंसी अमारे बाल जुरूरी है जहां पर यह एक्तिव होगी वही पर हमारा कोगी होगा ठीके सर आप थोग सब्ग दे दीजे मैं जल्दी पता लगानी कोशी करता हूँ ठीक है यह कहानी आके रुख जाती डॉक्तर रमन के नाम पर तारा का शड़ दोक्तर रमन पर ही है लेकिन सर वो अपने पूराने पेचान का खूंतियो करेगा है आसर अश्पिडल अधिर्मिस्टेटर बता रहा है कि एचा टांस्पेटर बनानी की काविलियत डॉक्तर रमन देने है तो यह कविता और फिरेंदी है तो सकता है फिल में से किसी नहीं हो सकता है बिल्कुन हो सकता है तेकिन जो भी है तो फंदर और वीस मिटर के दाएरे में ही काम कर रहा है तो उन वीस लोगों के बारे में क्या पता चला जिसर उनका अपस में कोई करेंशन नहीं है यहां तक लोर चिंबर और चिंबू पता लगा वहां पर किपने सेलपोल एक्टिव से उस खून के दावराद और देख उस दाथ बनाने वाले कंपनी में जाकर पूछ आज करो देखो कौन जो सकता है जो दाथ में ट्रांस्विटर स्वेट कर सकता है भीना भीकी नाम है जी स करेम कको पेछाना ने हम से एई-टे से कोई गलतीं होई क्या ने बलती नहीं अगेाँ है अचाली खीर केस क्षिशने हैं में कुछ पूस्ताश करन र्लेbaby कि अपके दानों में कुछ प्रोब्ल्मम् ही ना हाँ जालाज खाना है ता हापने टेंड की अ पड़ियों? एक पड़ियों के लाज के लाज के लाज से कोई तकलीफ हुई है? आए मेन अब कुछ अजीब अजीब आवाजे सुनाई देती हूं या जैसे कोई ओर दे रहा है कुछ करने के लिए यह सा तो कुछ नहीं हो लेकि रगद दर्थ हुआ था वो तो नॉमल है दात लगवाएंगे तो थोड़ा वो दर्थ हो गाई ठीक है अगर ऐसी कोई तकलीफ हो तो परणा में बतायेगा और है किसी अंजान आदमी के बैगावे में नहीं आना है और किसी के बुलाने पर किसी अंजान जगे नहीं जाना है ओके जी जी ट्यान रखिएगा जी सार डॉक्टर रमन बहुत अच्छे हैं दात लगाने के बाद से मुझे ज़ासी भी तकलीफ नहीं है आपको कोई आवाजे सुनाई दे रहे हैं क्या मतला वेज़का जिन जिन लोगों को भी डॉक्टर रमन ने दात लगा हैं उनमें से कुछ लोगों को अजीब सी आवाजे सुनाई दे रहे हैं मेरे साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं है अच्छा अगर ऐसा कुछ भी हो आपके साथ तो आप हमें प्लीज इंफरू करेंगा यह शुर करते हैं इल्लीगल काम हुआ है यह देखिए रेट कैंडी हॉस्पिटल में आप लोग नहीं दाद बिजेते ना जी हां मैडम उसके अंदर ट्रांस्मिटर फिट के रहते हैं जज श्रीकान और सेक्योर्टी ओपिसर धनन जय उनके दाद यहीं पर बने थे ना एक मिटसर में चेक करता हुआ हाँ सर दाद तो यही बने हैं लेकिन अगर वो हमारी एंप्लोई रुपाली होती जिसने यह दाद बनाए है तो सटाई पता चल जाती कहा है आपकी वो एंप्लोई रुपाली वो तो कल रात गुजर गई कैसे कुजर गी उसे अस्तमा अटाक हुआ था लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि उसे कभी अस्तमा थाई नहीं जियां सर उसके खर के अड्रस देना सर कर दो मैंने हो गए कोई प्रॉब्लम ही आपको नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं सर जब से दाथ लगाया सब ठीक है सर एक कुछ अवाजे सुनाई दे रही हो अजीव अजीव सी नहीं सर पर हुआ क्या सर देखिए रेट कैंडी हॉस्पिटिल में जितने लोगने भी ट्रीप प्राइए मत ऐसा कुछ नहीं है आपको कभी भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो कि कुछ अजीव जीव सी आवाजे सुनाई दे रही हो या पिर कोई ऐसा आणी दिख रहा हो जो है नहीं मत दूसरे बोल रहे है कि किस से बात कर रहे हो तो अगर ऐसा कभी हो तो पौरन हमें हुआ है है हुआ है और कितनी लोग बचे पंकच शर छेक करने के लिए और पांच लोग बचें सर पांचों को भी जल्दी से जल्दी चेक करना होगा क्या बता उस हत्यारे का अगला निशान नहीं में से गोई हो हाँ हाँ सर आण अभी वता चला के नहीं कुछ अब मैं और पॉज़ी थोसी थिर आप आप एड़ जद सरिकानतृ आप संजित का समंध है सर इचा कैसा जम्मन दिशव ये ये केस फाइल लेकिए दो हटारो कि एक डॉक्तोर रिसर्च कर रहेते लेगन उसकी ग्रांट नेता जी संजीद ने कैंस नहीं स Nejच Chanel कर दिया यह नाम है डॉक्त या इस बतालकने पड़ेगा यह डॉक्तर लालित है क्यों उदिए खुझ वे बात को रेसोच करना था तो आपकी बेटी ने टूठ इंप्लांट करवाया था हाँ, अभी दू दिन पहले करया था इंप्लांट रेट केंडी होस्पितल से सर, जिस दिन से टूठ इंप्लांट करुए है अजीब अचीब बाते करती है और बहुत रशा है तुम हो और पापा तो होंग कॉंग में है, और कोई आएगा तो बेल बजाएगा ना? बेल भी तो नहीं बजी है. पता निमो, क्या हो रहा है? जब से सोकर उठी हूँ, ऐसे लग रहा है कि घर में कोई है, और मेरे बारे मैं जीब-जीब सी बाती कर रहे है मुझसे, कुछ सभश में नहीं आ रहा है. तब यह तो ठीक है, कोई सपना देखा क्या? नहीं, माम, कोई सपना नहीं देखा. लगता है मेरे कान बज़ रहे हैं. हूँ, कीसे काम करो, मुझे तु चाहे देदू मेरे रूम में, मिजा सपर घूम रहे हैं. तो अभी जीया कहा है? उसे मेंने सेकेटरिस के पास देजा है, जान रहा है. तेके आप उस साइकेटरिस का एडरेस दीजिए. हमारा अभी उसे मिलना बहुत जरूरी है, नमर लेना. जीया, आज तुम्हें वो काम खात्म करना है, तुम्हें उसे किसी भी हालत में मारना है, जिन्दा मत छोड़ना उसे, मार्दों से, ता जुसकांद होना ही चाहिए! कहा जाएगे मडम? जेके मार्केट, उसे कहो तुम्हें जेके मार्केट जाना है. मैंने खाए मडम कहा जाएगे? जेके मार्केट? जी बैठिये. जिया तुम तरपोख हो, तुम तरपोख हो, तुम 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 अब नहीं, मैंने कुछ नहीं कहा नहीं, कुछ नहीं कहा मैंने, मैं कहां बात कर रहे हूँ जिया, तुम्हें उसे मारना होगा, तुम उसे जिन्दा नहीं छोड़ सकती, तुम्हें उसे मारना होगा जिया, मारना होगा तुम्हें नहीं, मैं किसी का गुण नहीं करूँगी, किसी का भी नहीं अरे भया, गाड़ी क्यों रोख दी? मेडम, गाड़ी आगे नहीं जाएगी क्यों नहीं जाएगी? मैंने काया है मेडम, गाड़ी आगे नहीं जाएगी अगर लिजाना यह नहीं था तो पिठाया क्यों? मेडम, आप उतरती है यह माझा गाड़ी से उतर जाओ. सर, सर, वाच्मन और परोसी बता रहे थे कि रुपालिया तीन मेने पहले ही शिफ्ट हुए थे और अके लिए रहे थे. आँ, जो चेक करते हैं चिदर से. यह क्या है? तुने सारी यह टांस्मिटर्स? यह दॉक्टर रमन की पेशिंट्स की पुरी टीटेल्स भी एसमें. यह देखो. सर यह जिया तो वही है, जिसके बारे में अभी जिस सरने में बताया था. सर यह रुपाली, यह कहीं किसी के कटपुतली तो नहीं थे? वह सकता है. शाद खुनी को पता चल गया होगा कि हम लोग रुपाली तब पूर जाएंगे. इसलिए मार्दियल से. इसलिए. इसलिए? नेताची, संजीत, विरेन और जिया, इन पीलों के चेहरे पे रेट सक्र? नेताची के चेहरे पे एक क्रॉस माहरा होगा. नेताची तुमारे गए. अब बचे ये विरेन और ये जिया. मतलब अगला नबर इनका है. माम जी. ये जिया साइकेटरिस से मिलने के लिए गई थी. लेकिन वहां पहुची ही नहीं. अच्छा? हमें यहां वरुपाली के घर में एक तस्वीर मिली है. जिसमें नेताची, संजीत, विरेन और जिया है. ये ब्राव. नेताची के चेहरे पे तो क्रॉस मारा हुआ हुआ है. पर इन दोनों के चेहरे पे लाल पेंसे सरकल बना हुआ हुआ है. कही हैसा तो नहीं कि ये जिया विरेन को मारने के लिए गई है? एक काम करो तुम विरेन को अलेट करो. पता करो वो का है. तब तक मैं जिया की लोकेशन ट्राइक करता हूँ. और हम लोग मिलते हैं, ओके? या. तुले, सर विरेन को पून लेना. सर विरेन को फून तो बंद है? तर लिया है. सरै जिए ट्रांपीटर 1.8 MHz से 2 MHz को विच में विच मेंडि़ना है. समीट. वन पॉन पॉन याइट मेंगा था नीकाला है वाज तरह सर्च कर दिया है, एक जिसका जानेक्टरम इस नेता जीशनीत और च्छाश्रीकान के साथ है. उसादमी का नाम है डॉक्तर ललित, आर मुझे तो है डॉक्तर ललित समय है इस में नेता यस संजीत ने प्रैक्टिस करने का लाइसन्स केंसल कर दिया था और पैर इस डॉक्टर ललित को जच्छ निकान मैं सजा सुनुए अब हुआ क्या पहले खोऊन वाण जच्छी कान का अफिर्सके बार में निताजी शें जीट मारा गया यह क्यों कॉन कार सकता है कि डॉक्टर लदित कर सकता है उसी का सचने इन दोनों के साथ बस अब दॉक्टर लदित जिस फ्रीकुंसी पर ऑपरेट कर आज वो फ्रीकुंसी भी पता चल ग यह दॉक्टर लिलिट किस किस से बात करता है और क्या बात ही करता है ओ तया यह रेडियो फ्रीक्वेंसी 1.8 मेगा से 2 मेगा हमारे सारे फ्ली स्टेशन और रेडियो वांस को बता दो अब देखते हैं कब तत भागता है यह दॉक्टर लिलिट इस फ्रिक्वेंसी पे कोई हरकत नजर नहीं आ रही है जब भी बोलेगा पकड़ा जाएगा पूरी मुंबई इस फ्रिक्वेंसी को हर पाँच किलोमेटर में ट्रैक कर रही है अगर जिया विरेन को मारने निकली है तो वो खूनी वन पॉइंट या टू पे ज़रूर आएगा जाओ जिया अपने काम को अंचाम दो यह कौन हो सकता है जो संजीत के खूनी के बारे में मुझे बताने के लिए यहां बुला है जिया उसे मारना होगा तुम्हें उसे सिंदा रहने का कोई हग नहीं है ज्यादा सोचो मत मार दो जिया उसे मार दो उसे सिंदा रहने का कोई हग नहीं है उसकी तरफ देखो पहचानों से वो तुम्हारे सामने है किल हम उसे सिंदा रहने का कोई हग नहीं उसे की आवाज है तुम्हें से लोकेट करो देखो अपनी बैक से गन निकालो जिया तुम कायर नहीं हो शोट हिम शोट हिम लोकेशन क्या बता रहा है सर जेडी मार्केट मरोल दिखा रहे जिया बारो बारो उसे उसे जीने का कोई हग नहीं आदो लड़की हो जिया धरो मत चला दो बुली बारो उसे वेकर खवाओ जिया चला बुली यस गब जिया सर ये क्या हो रहा है ये मुझे क्यों बानना चाहती थी किसी ने मुझे फोन करके बुलाया कि संजीत की खुनी के बारे में बताने वाली थी दुराया नहीं ये सब एक प्लान था आप अब ही सेफ है आप जा सकते हैं ओके सर थेंक्यू तो खुनी यहीं कहीं होगा पीड बे मिक्सप हो गया है सिंगनल यहीं है देखते हैं हलो हलो अभी जीत बूल रहा हूं कभी हम सभी मिल्लिया करो अरे इतर उंदर क्या देख रहा है तेरे पीछे हो डॉक्तर लेलित ऑस्पिटल के एड्मिस्ट्रेटर पवन मुझरिम चाहे कितने भी नाम बदले चाहे कितने भी बेस बदले एक नाएक दिन चिकंजी में पसी जाता है क्यों चलो जड़ श्रीकांत और नेता जी संजीत कि लोगों का खून क्यों करवाया तुमने उसे पदला लेना चाहता था पदला लोगों ने मेरी जिंदगी बरबाद कर दी थी कैसा पदला मैं एक हुनहा डॉक्टर हूँ मैं स्कीजोफिनिया नम की बिमारी पर उसके ट्रीटमेंट के लिए एक्सपेरिमेंट कर रहा था वो भी वर्थस्लेस लोगों पर मेरी असेस्टेंट जिया ने उसके गिए अचैज़ बरबाद के बिए विरेन ने नेता जी संजीत से मेरी ऑफिशल कंप्लेंट कर दी और नेता जी संजीत ने तुमारा यह एक्सटरमेंट रुकवा दिया हाँ यह प्रोजेक्ट पीश मेर हो गया तो पर जेल किस ले गय थे तो मेरी लापरवाई की वज़ए से एक आदमी की मौत हो गई थी ज़स्रिगान ने मुझे बिना कुछ सोसे समने दस साल की सगा दे दी तोक्तर होनी का रुटबा चीन गया मुझसे तो इन लों को मार के अपना खोयावा रुटबा असिल कर रहे थे तो रवन और रुपाली इन यह से भाहर आने के बाद मैंने दुश्मानों को ट्रेक करना शूर कर दिया नंगे अनके अंडर एक डिवाइस पीट करना चाहता था जिसे उनको कुछ पता ना लगे दॉक्टर रमान और रुपाली मेरी से मदद कर रहे थे उन्नों कैसी मदद कि ज़स्रिकांत और जिया क कर दम मैं दाटों में प्राबल्म थीर्स को अपने चैगप के रिए यह टॉक्टर रमान के क्लीनिक पे चाते थें पैसे रेसें लूबnent की टाथिऊन को प्राबल्म भाल्क थी हैं मैं आ उसे टीन डैंटल झाप क कलॉलज धिया रोक्टर रमान पे भेग के पेज्डिक बा मेरे कहने पर रुपाली ने उनके दाटों में डिवाइस पिट करती है और रुपाली इस अब करने के लिए मान गई? हाँ क्योंकि मेर रुपाली से प्यार करता था अंदरों ने मिलके डेंटल खोला था रुपाली इस काम मेरी मदद कर रहे थी तो पिर उसका खून क्यों किया तूमें तो कि जशिरिकान तो और नेदा जी के मनने से आप उस ते पहुंच जाते और उमेरा नाओन ले देती तो आज मुझरिम नहीं बनते हैं और जिंदगी बर जेल किस सलाकों के पीछे सर्ण आज मुझरिम दिज बनते हैं और जेए भाल माझा के बनते हैं और जासे हैं आज मुझरिम आज सकते है्